गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। Pragya School के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। हम 8th mathematics में आज चैप्टर नंबर 4 पढ़ेंगे, Practical Geometry, जिसका एक लेक्चर हो चुका है, जिसमें आपने सीखा था कि एक क्वाड्रिलेटरल जिसके all four sides and one diagonal is given. So हमने देखा था कि उसमें कैसे हमने वो चार साइड्स दे रखी हैं और एक डायगोनल दे रखा है, तो उसके बिहाफ पे उसकी कंस्ट्रक्शन करनी with the help of geometry box. Now today we will discuss about the quadrilateral whose all the four sides, all the three sides and two of the diagonals are given. ठीक है, today we will discuss the type of quadrilateral whose when three sides and two diagonals are given. Okay, आज हम उस प्रकार के क्वाड्रिलेटरल की कंस्ट्रक्शन करेंगे जिनमें उनके तीन साइड दे रखे होंगे और उनके डायगोनल। तो देखिए, सपोज, uh, ये कह रहा है कि construct a quadrilateral, construct a quadrilateral L I F T, L I F T in which, in which L I 4 centimeter, I F 3 centimeter, T L 2.5 centimeter, L F, L F 4.5 centimeter, and then I T that is equal to 4 centimeter. So हमने कल भी, अ, डिस्कस किया था। पहले हम एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं इसका, क्या है एल आई ऑफ टी। तो रफली हमने एक ये इसका डायग्राम फ्री हैंड से बना लिया, ठीक है। दैट इज, अब आप सीक्वेंस से लेना कहीं से शुरू कर दो, लेकिन जैसे आपने यहाँ से शुरू किया तो एल आई एफ टी यहाँ से शुरू किया तो एल आई एफ टी, अच्छा आप यूँ भी ले सकते हो एल आई एफ टी, लेकिन सीक्वेंस नहीं टूटनी चाहिए, ठीक है। एल आई एफ T, ठीक है। सो कौन सी कौन सी साइड एंड कौन सी डायगोनल गिवन है वो हम एक बार इस पर लिख लेते हैं। वो अभी एक्यूरेसी के साथ नहीं, रफ बना रहे हैं हम, ठीक है। So L I 4 centimetre, okay. Then I F, I F 3 centimetre, then T L, then T L, T L 2.5, three sides are given and there are two diagonals. L F that is 4.5 and I T that is equal to 4 centimeter, ठीक है। अब देखिए आपके पास क्या नहीं है, सिर्फ ये वाले साइड नहीं है, बाकी तो सारा दे ही दिया इसने। तो हम कंस्ट्रक्शन कैसे करेंगे, पहले ये वाली ट्रायंगल की कंस्ट्रक्शन करते हैं क्योंकि all the three sides are given, ठीक है। So first we will construct a triangle L I F T with the side 4, 3 and 4.5 centimeter. Now later on we will find that point T, and that will be opposite to I at that point I. Okay, so again ये दूसरी ट्रायंगल बन जाएगी आपकी, यहाँ से L से 2.5 और I से 4 सेंटीमीटर आपका T पॉइंट आ जाएगा। Then join T and F. अब ये पूरा का पूरा काम जो है अपने स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में विद एक्यूरेसी के साथ करना है, ठीक है। सो देखिए <clears throat> steps of construction, steps of construction. सबसे पहला स्टेप क्या रहेगा हमारा, फर्स्ट हम क्या करेंगे, एक ट्रायंगल की कंस्ट्रक्शन करेंगे। कौन सी, L I of T with side 4, 3 and 4.5। So सबसे पहले हमने सपोज हमने एल आई लाइन खींची, draw a line segment, draw a line segment L I equal to 4 centimeter with the help of, with the help of scale, ठीक है। आपको जो है पेंसिल से एक लाइन खींच लेनी है एल आई जो कि एक्यूरेट हो 4 सेंटीमीटर, ठीक है। स्केल ले लें आप और एल आई 4 सेंटीमीटर हमने उसकी ड्रॉ कर दी, ठीक है। Then यहाँ पे पॉइंट आपका ऑफ रहेगा, तो draw an arc from I of length 3 centimeter and draw another arc from L, या taking L as a center। देखिए स्टील पॉइंट आप कंपास का यहाँ पे रखेंगे, पेंसिल पॉइंट आप खोल लेंगे। ये यहाँ पे 4.5 और इधर इसको सेंटर मानते हुए स्टील पॉइंट यहाँ रखेंगे कंपास का, और पेंसिल वाला 3 सेंटीमीटर खोल के और दो आर्क लगाएंगे। The point of intersection will be और थर्ड पॉइंट ऑफ टी। ठीक है, आगे क्या करेंगे, draw two arcs, draw two arcs taking L and I as a center of radii. पहले L लिया है तो 4.5 centimeter and 3 centimeter respectively. Okay, 3 centimeter respectively. क्या किया बच्चों हमने, L से एक आर्क लगाई है इधर of length 4.5 and taking L as a, I as a center, draw an, another arc which intersect the previous arc at point A F. That will be our third point and it will be our first triangle LI of T. ठीक है, the point of and the point of intersection will be the third point या third vertex F of a triangle of a triangle L I F. ठीक है, सो हाफ काम अपना हो गया है। Now <clears throat> again we have to construct, uh, या draw a fourth vertex, that is fourth vertex that will be T. ठीक है, so T is 2.5 centimeter and from I it will be 4 centimeter. तो again <clears throat> third, third point में आ जाइए स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में, draw two arcs from L and I in opposite direction to I, I से अपोजिट में, ठीक है, ठीक है। With radius, with radius, with radius L से तो है 2.5 सेंटीमीटर एंड आई से रहेगा 4 centimetre, taking L and I as a centre respectively, ठीक है। रिस्पेक्टिवली का मतलब एल से आपने उसको 2.5 ओपन करना है और आई से 4 सेंटीमीटर ओपन करना है, ठीक है। एल से आपने 2.5 और इससे आई से 4, ठीक है। सो ये 4 आप खोलेंगे तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे वो इंटरसेक्ट करेंगे। The point of intersection, point of intersection of both arc will be the fourth vertex, T, ठीक है। सो इसको आप मिला दें, इसको इसके साथ और इसको इसके साथ, ऐसे ये आपका क्या हो गया, टी, ठीक है। ये सारा काम आपको जो है, ये देखिए, ये, ये तो ये इधर वाला काम है, ये, ये आपको तो करना ही नहीं है, ये ऊपर वाले तेरे तरफ लिए हमने, आप साइड में बना सकते हैं, आप यहाँ पे मत बनाएँ इसको, ठीक है। फेयर कॉपी में इन दोनों को बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये तो सिर्फ और सिर्फ आपको समझाने के लिए हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। सो, आ, आपका ये आपका जो है, ये आपका पेंसिल से और स्केल से बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ जितना बताया है, देखिए यहाँ पे हमने फोर लिख के छोड़ दिया वैसे ही आइडियन, लेकिन आप पेंसिल से इसको एक्यूरेसी के साथ करेंगे, okay. So, so L I of T is our, is our required quadrilateral L I of T in which, in which L I 4 centimeter, I F, I F 3 centimeter, यहाँ पे साथ साथ आप लिख भी दें 3 सेंटीमीटर, और ये था आपका कितना 4 सेंटीमीटर, और ये था आपका 2.5। With L I 4 centimeter, I F 3 centimeter, L F 4 centimeter, T I T I again 4 centimetre and T L is equal to 2.5 centimetre. ठीक है, इस तरह से हमने इसकी कंस्ट्रक्शन करी है। सो, यहाँ पे 2 से 3 क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज में 4.2 में, बस इतना ही है। All three sides and 2 diagonals will be given and you have to construct them. ठीक है, और देखिए सपोज यहाँ पे क्या है, एक क्वेश्चन में ऐसा दे रखा है इसने कि डायगोनल दे रखे हैं सिर्फ, और उसने कह दिया दैट इज रोम्बस। क्या बता दिया इसने, हिंट दिया हमें कि you have to construct a rhombus B E N D in which B N and D E, B N दे रखा है 5.6 एंड डी ई आप, आपके पास है 6.5। ओके, तो देखिए <clears throat> सपोज आपके पास ये रोम्बस है तो all the, all the four sides will be equal. So देखिए हम B E, B E, N और डी ये है आपके पास। अब ये मैं लेंथ तो नहीं पता, लेकिन हमने एक बार रफली इसको, लेकिन B E, B N, B N है आपका 5.6 और डी ई है आपका 6.5, और कुछ नहीं है, 2 डायगोनल्स हैं। और देखिए हम तो कंस्ट्रक्शन उन क्वाड्रिलेटरल की कर रहे हैं जिनमें all the 3 sides and 2 of the diagonals are given, लेकिन यहाँ पे इसने कह दिया रोम्बस, तो साइड्स हमें खुद से पता करनी पड़ेंगी कितनी है और हम कैसे उसकी कंस्ट्रक्शन करें। तो देखिए अब हम रोम्बस की प्रॉपर्टी हमने पढ़ी है कि रोम्बस के डायगोनल एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, ये वाला डायगोनल ड्रॉ कर लें आप, ये जैसे 6.5 है ना, ये 6.5 कहीं भी कॉपी में चाहे आप सीधा कर लें ऐसे, उसको हमने डी ई कह देना है। ठीक है, फिर आपको क्या करना है, डी ई का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींच लेना है। अब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खी-, कैसे खींचते हैं, कंपास को लाइन सेगमेंट आधे से थोड़ा सा ज़्यादा खोल के और दोनों ही साइड जो है आर्क लगा लेनी होती है। ठीक है, और उस आर्क को आपने ऐसे मिला दिया। ये ऑब्वियसली इस डी का मिड पॉइंट होगा। और देखिए ये जो डायगोनल है ना, ये आपका 5.6 है, लेकिन वो मिड पॉइंट होगा। तो इधर कितना कर लें आप, 2.7, और इधर कितना कर लें 2.7। अब 2.7 जहाँ भी है वहाँ पे दोनों साइड से उनको आप मिला दें तो इस तरह से आपकी क्वाड्रिलेटरल बी ई एन डी हो जाएगी। और जिसमें डायगोनल रहेंगे one will be 6.5 and another will be 5.6। Okay, इस तरह से आप इसकी कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं और क्वेश्चन में कोई दिक्कत है नहीं। सभी थ्री साइड्स आपको मिलेंगे और टू डायगोनल्स आपको दिए गए होंगे, उसकी कंस्ट्रक्शन आपको करनी है। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.